हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल, आज हम सीखेंगे ये सुन्दर सा हैंड बैक बनाना जो की बहुत ही असान है बनाने में वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जो भी वीवर्स मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे है इस वीडियो के नीचे एक रैट करर सब्सक्राइब बटन है उसे जरूर क्लिक कीजिए उसके बाद एक घंटी का आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर दीजिगा ताकि मेरे वीडियो के नॉटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और ये बिल्कुल ही फ्री है तो आई ये वीडिय कर दी है तो देखें इस पीस की जो लेंथ है वो है 8 and half inch याने साड़े आट inch और विड़ हाफ इंच याने साड़े 7 इच तो ये दोनों जो पीजिज है वो बिल्कुल सेम हैं बड़ाबर हैं, size में इसके बाद ये जो long piece है इसकी लेंथ है ट्वांटी फ्री इंच और वेट है 7.5 इंच इस पर भी मैंने नीचे लाइनिंग का कपड़ा लगाया है बीच में फॉर्म लगाई है और उपर से जो बैक का कपड़ा बाहर की और नजर आएगा वो लगाया है तो सबसे पहले हम इसकी कटिंग करेंगे तो कटिंग करने के लिए इस पीस को हमें यू के सैंटर से फोल्ड कर लेना है फोल्ड करने के बाद कि देखिए फोल्ड करने के बाद एक इंच हमें अंदर की साइड लेना है और लैंट इसकी लेनी है सेवरेंट हाफ इंच इस तरीके से हमें इसे तेच्छा रखना है और एक लाइन लगा लेनी है ऐसे अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे कटिंग करने के बाद दूसरी साइड से भी हमें एक इंच अंदर की साइड लेना है और सेवरेंट हाफ इंच पर इसे तेच्छा यूँ लाइन लगा लेनी है और कटिंग कर लेनी है कि यह कटिंग कर लिए हमने दोनों पीस दोनों तरफ से तो यह अब हम इंच पीस को लेंगे इसको भी लैंथ वाइज हमें सैंटर से फोल्ड कर लेना है और यहां से भी हमें एक इंच अंदर की साइड मार्किंग कर लेनी है और सेवन एंदर हाफ इंच पर इसे तेर्चा कर लेना है सेम एज हमें फोल्ड पीस के साथ भी कर लेना है यह देखिए हमें तीर्ची लाइन लगाई और इसकी कटिंग कर लेनी है हम एक साथ इन पीसिस को नहीं काट सकते थे क्योंकि जब फॉर्म पे हम कटिंग करते हैं तो कोई ना कोई पीस जो है छोटा बड़ा हो जाता है इसलिए एक साथ कटिंग नहीं की जाती है सब पीसिस अलग-अलग हमने कटिंग किया तो देखिए अब यह भी हमने काट लिय है तो देखिए इस लॉंग वाले पीस को हमें दोनों सिरे अपस में मिलाकर इसका सेंटर निकाल लेना है सेंटर पर हमने मार्किंग करने नहीं है कि यहां पर भी और यहां पर भी मार्किंग करने के पाथ इस पीस का भी जो 7.5 इंच की साइट पर इस पर मार्क कर लेना है और इस के सेंटर को और लॉंग वाले पीस के सेंटर को आपस में आपको मिला लेना है और एक पिन लगा लीजिए ठीक है यहां पर स्टिच करनी है और दूसरा पीस का भी हमें सेंटर निकाल लेना है यहां पर अब इसके सेंटर को और लॉंग पीस के सेंटर को आपस में मिला कर रखना है हमें आप तो देखिए यह भी हमने यहां पर पीन अप कर लिया और इसे भी यहां पर स्टिच कर लेना है तो यह देखिए हमने दोनों पीसिज इस परकार से जोड़ लिये हैं अब हम इन सब पीसिज को ऐसे यहां पर स्टिच करेंगे दोनों पीस को आपस में मिला कर यहां पर यह स्टिच कर लेंगे और इसके बाद यहां पर भी हमें स्टिच करना है और यहां पर भी तो देखिए इस पीस को अब हमें सीधा कर लेना है इस तरीके से तो अब इस बैक की जो शेप है वो इस तरीके से आपको दिखाई देगी अब हम बैक के स्टिप बनाएंगे तो देखिए बैक के स्टिप बनाने के लिए हमने 18 इंच लैंद की और 3 इंच वेद की एक स्टिप ली है तो दोनों स्टिप हमें 18 इंच लैंद की लेनी है एक इंच वेद की हमने इसके बीच में फॉर्म रखी है और इस तरीके से दोनों कॉर्णर को हमें मिला कर स्टेच कर लेना है तो यह स्ट्रिप में आगे आपको बना के दिखा देती हूं तो देखिए इस स्ट्रिप के बीच में हम यह फॉर्म वाली स्ट्रिप रखेंगे और स्ट्रिप लगा देंगे दूसरी वाली स्ट्रिप भी हमें ऐसे ही त्यार करेनी है झाल झाल अब इन तयाज स्ट्रिप को हमें बैग के बैग में इस तरीके से स्टिच कर लेना है तो यह रेखिए यहां तक हमारा बैग बन के तयार हो गया है अब हम 11 इंच लैंट की जिप ले रहे हैं और इसके दोनों कॉर्णर पर हमें पहले सिंपल फैब्रिक जो साइड वाला फैब्रिक है इसे रखकर के दोनों कुई नारे स्टिच कर लेने हैं यह देखिए ऐसे तो देखिए इस तरीके से हमें इसे यहां पर रखना है 3 x 3 इंच की यह हमने स्क्वैर पीस लिया है और इसको टन करना है उपर की साइड जिप के सीधी साइड की तरफ और तीनों साइड से इसको स्टिच कर लेना है ठीक इसी तरीके से हमें दूसी साइड का जो जिप का किनारा है उसे भी इसी तरीके से स्टिच कर लेना है तो देखिए अब हम इस जिप को इस तरीके से देखिए प्रेले हमें कॉर्णर निकाल लेना है दोनों प्रिंटिड मैटिरियल को आपस में बिलाकर फिर इस कॉर्णर से हमें जिप स्टिच करनी स्टार्ट करनी है दूसरे कॉर्णर तक अगर इसके कॉर्णर थोड़े से भी आगे पीछी हो जाएंगे तो बैक की जो शेप है वह बिगड़ जाएगी इसलिए कॉर्णर आप ठीक से निकालेगा अब जिप का जो दूसरा सिरा है वो भी बैक के दूसरी साइड के साथ हम स्टिच कर लेंगे अब जो हमारा मार्जिन वाला कपड़ा था उसे हम बैक की तरफ करके उपर से जो बैक का कपड़ा है उसे उपर किनारे की स्टिच लगा लेगी तो देखिए दोस्तों यह बैक बन के तयार हो गया है यह हमने जीप यहां पर फिक्स कर दी है और साइड से इसकी शेप ट्रैंगल आएगी और बीच में से यह इस तरीके लगेगा बेस इसका काफी बड़ा है तो काफी स्पेस है इसके अंदर तो दोस्तों अगर आपको आ और आपकी कोई क्या अन्तों कमेंट करना ना भूलें